हलो फ्रेंज वेल्कम बाइक तो मैं चैनल रजनी वी व्लोग और कैसे आप सब लोग उम्हेद करती हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और आज हम बनाएंगे केले का कोपता तो यहां मैंने केला लिया है और यह बढ़िया हारा तालजा केला है यह देखे और हमारे केले का कोपता हम ज़्यादा पसंद करते हैं और कई तरीके से केले के सबजी बनती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती तो आज हम बनाएं यह देखिए और अब इसका जो पीछे का डंठल है वो हम कट कर देंगे और कट करने के बाद हम इसको बॉयल करेंगे तो जी जो इसका डंठल है उसको हम कट कर देंगे थोड़ा सा आगे का और पीछे का दोनों साइट का हम इतनी पर से कट कर देंगे यहां से यह देखिए त और एक हाथ में मैंने पौन लिया हुआ है, तो कटना मुस्किल है, तो हम इसको कट करके फिर आपको दिखाते हैं, एक तो कट गया है, और जो उपर वाला हिस्सा है, वो नहीं कट पा रहा है, तो हम इसको कट कर लेंगे, और कट करने के बाद ये दिखिए, तो यहाँ पर मैंने दो के कड़ाई में रख दिया है, तीन के लिए हैं, और अब इसको ढख के हम पकाएंगे अच्छे से, और यहाँ पर मैंने लेसन और प्याज लिया है, तो इसको हम पीस लेंगे, और पीसने के बाद, हम इसमें सारे मसाला मिला दिये हैं, यह देखिए, धनिया पाउडर, दो चमच, आदी चुटी चमच लालमेच पाउडर, आदी चुटी चमच गरम मसाला, और आदी चुटी चमच हल्दी पाउडर, और इन सभी मसालों को हम अच्छे से, चम्मच से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको हम साइड में रख देंगे तो मसाला हमारा तयार हो गया है और यह देखे केला भी अच्छे से बॉयल हो गया है तो हम इसको निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम इसको ठंडा होने देंगे ठंडा होके फिर हम इसको छील लेंगे तो पहले हम इसको ठंडा होने देते हैं और अगर आप लोग ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है इसके कोई भी पैसे नहीं लगते हैं और अगर वीडियो देखी रहा है तो एक लाइक भी कर दीजे और ब्लोग को पूरा देखे और मेरा सपोर्ट कीजिए मुझे आप लोग के सपोर्ट की बहुत जरूरत है आप लोगों के सपोर्ट के बीना मैं कुछ भी नहीं हूँ और प्लीज मेरा सपोर्ट कीजिए तो मैंने यह देखिये चिलका हुझोद था वह मैंने निकाल दिया है और अब इसको हम अच्छे से मैस कर लेंगे तो मैं हासिसको मैस कर रही हूँ जोजय कि अच्छे से मैस हो जाए इसमें गुठलिया ना रह जाएं और थोड़ा सा गुनगुना है तो कर लेंगें कोई दिक्कत नहीं और जय्दा अगर गरम है तो ठंडा होने के बाद इसको अच्छे से मैस करें और यहां पर मैंने लिए थोड़ा सा मसाला जीरा, लालमेच पाउडर, थोड़ा सा दन्या पाउडर, थोड़ा सा सब्जी मसाला तो इन सभी चीजों को और थोड़ा सा है नमक तो हम इसमें डाल दिये हैं और हमने इसमें डाला है दो चमच बेसन बेसन आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है वरना मतलब जो कुफता बनेगा फो टाइट बनेगा तो हमने इसमें बस थोड़ा सा ही वेशन डाला है और अब इसको हम हाथो से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर बाद में हमें थोड़ा सा पानी के ज़रुत पड़ेगी तो हम इसमें पानी डाल के और इसको थोड़ा सा गीला कर लेंगे तो इस तरीके से हमने अच्छे से इसको फेट लिया है गीला गीला और उसके बाद हम इसको बनाएंगे तो यहां मैंने कड़ाई में ऑल डाल के रख दिया, ऑल गरम हो गया है और कड़ाई पर दियान मत दीजेगा क्योंकि मैंने उसी कड़ाई में जिसमें मैंने केले को बॉल किया था उसी में तेल डाल के गरम किया है, तो तेल हमारा गरम हो गया है और अब हम इसमें पकोड़े की तरह बना लेंगे जैसे हम पकोड़े बनाते हैं उसी तरीके से तो हमें उतना डालना है जितना तेल में अच्छे से फ्राई हो जाए तो हम इसमें एक एक करके डाल देंगे और इसको हम अच्छे से फ्राई होने देंगे तो नीचे के साइड में अच्छे से फ्राई हो गया है तो हम इसको दूसरी साइड में प्लट करके और अच्छे से इसको भी हम फ्राई कर लेंगे और इसको हमें तब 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 फ्राई करना है जब तक यह अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए अगर आप लोग इस तरीके से केली का कुपता बनाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा सौफ्ट बनेगा और बहुत ही डेस्टी लगेगा खाने में तो यह देखिए मैंने अच्छे से फ्राइ कर लिया है और अब इसको हम निकाल लेंगे अलग प्लेट में और जो थोड़ा से है फों भी हम डाल के फ्राइ कर लियंगे तो यह देखिए यहां पे मैंने फ्राइ कर लिया है पकोड़े को और अब इसका हम कुफता बनाएंगे यह देखिए कि अच्छे से फूले हुए है और एकदम अच्छे से कृस्पी हैं यह देखिए बहुत ही चीरा डाला है कटे हुआ प्याज और इसको हम चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भूल लेंगे अच्छे से और भूलने के बाद हम इसमें डालेंगे मसाले तो ये देखे प्याज को हमने सुनहरा होने तक भून लिया है अब इसमें हमने जो मसाला मिक्स करके रखा था वो हम डाल देंगे और मसाली को तेल छोड़ने तक अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें बहुत ही ज़ाधा टेस्टी लगेगा तो ये देखे मसाला तेल छोड़ दिया है और मसाला हमारा भुन के तयार है नीचे चिपक रहा है तो मिसको चलाते हुए छुड़ा लेंगे और इसमें से बहुत अच्छी खुस्बू आ रही है तो हमने इसमें डाला है दो गलास पानी के करीब अगर आपको चरदा पतला चाहिए पतला क्या आप जब इसको अगर थोड़ी दिर के लिए रख भी देंगे आदे घंटे के लिए तो ये गाड़ी हो जाती है तो इसलिए मतलब ग्रेवी अपने हिसाब से ही डाले बहुत जादा न पतला हो न बहुत जादा गाड़ा हो तो मैंने इसमें डाला है देड़ चुटी चमश नमक नमक आप अपने स्वात के अनुसार डाले और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी में हम एक और अब इसको हम अच्छे से पकने देंगे थोड़ा सा चला देते हैं और यह जब अच्छे से पक जाएगा तो इसका जो टेस्ट आप वो बहुत ही अच्छा आएगा तो यह देखे पक रहा है और यह हलका सा पतला रहेगा तभी हम इसको उतार लेंगे और गैस को बंद कर देंगे क्योंकि अगर थोड़ी दिर बाद खाना या अगर तुरंत ही खाना है गैस से नीचे उतारा और सब के लिए खाना निकालने के तब तो ठीक है जितने आपको गाड़ा ग्रेवी चाहिए उतना आप कर लीजिए और अगर थोड़ी दिर के लिए किसी का इंतजार करना है तो आप थोड़ा सा पतला ही गैस को बंद करके और कड़ाई को दार लीजिए इससे क्या होता है अगर आदे गंटे रखे रहते ना तो गाड़े हो जाते हैं तो यह कुपता बहुत ही जादा टेस्टी लगता है खाने में साथ में मैंने रोटी और चावल बनाया है तो अगर मेरा यह रेसिपी आप लोग को अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को लाइक से और कॉमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और प्लीज कोमेंट कर करके बताएगा कि मेरी यह रेसिपी कैसी लगी आप लोग को तो कैसी लगी आप लोग को मेरी यह डिनर की धाली और मेरी रेसिपी आप लोग कोमेंट करके जरूर बताएगा तो आप लोग से मिलती हूं एक नए ब्लॉग में तब तक लिए बाए